दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ इतना गजब, जिसके आगे सब ब्रेकफास्ट, स्नैक वगैरह सब कुछ फेल हो जाएंगे और आप तो देखते ही बनाने दौड़ पड़ोगे। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ जो देखते ही मुंह में पानी आ जाए और इसको खाने का भी बहुत ही ज़्यादा मन करता है और ये बच्चों को भी काफ़ी पसंद आता है। और सच बात बताऊँ आपको, मेरे को इतना काफ़ी पसंद आता है कि मैं इसको हफ्ते में तीन से चार दिन बना के खाता ही खाता हूँ। दोस्तों, आज इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाला हूं, तो तब तक वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर लीजिए। तो दोस्तों, सबसे पहले हम आलू आलू लेंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ पर तीन आलू लिए, इनको छील के अच्छी तरह से धो के क्लीन कर लिया। बिल्कुल इसमें गंदगी नहीं रहनी चाहिए, क्योंकि आज हम खुद के लिए बना रहे हैं और हमेशा आलू को धो के अच्छी तरह से बिल्कुल साफ़ कर, कर लेना चाहिए, क्योंकि नए आलूओं में अभी मिट्टी आ रही है। तो इनको दो से तीन बार अच्छी तरह से धो लीजिए। अब इनको जैसे मैं काट रहा हूँ वैसे इस साइज़ में आप इसको काट दीजिए। चारों तरफ से आपको काटना है, चारों तरफ से स्लिम बनाना है। इसको अच्छी तरह से काट लीजिए बिल्कुल। ये देखिए, चारों साइडों से काट लीजिए इसको, और इधर से भी काटिए और इस साइड से भी काट लीजिए। तो हमने एक आलू को काट लिया है। अब दूसरा आलू और देख लीजिए, आपको इसी तरह से काट लेना है। सारे आलूओं को इसी तरह से काट लेना है, क्योंकि ये खाने में इतना टेस्टी और लाजवाब लगता है ना। आप पूरा वीडियो देखिएगा, आपको तुरंत बनाने दौड़ पड़ोगे, ये मेरा वादा है। आप इसको बनाने बनाते देख लोगे तो तुरंत आपके मुंह में पानी आ जाएगा और आप भी इसी तरह से बनाकर खाइएगा। और ज़रूर से ज़रूर ये आप बना के तो खाइए एक बार। अब इसको जो काटने का प्रोसेस देख लेते हैं कि जैसे ये बिखरे भी नहीं, आपके पास चिमटा हो या कोई ऐसी चीज़ हो जिसमें इसको अच्छी तरह से फंसा लीजिए। देखो इसको काटने ऐसे क्यों काटा जाता है, क्योंकि ये जो नीचे से हमारी लेयर कटेगी ना वो बिल्कुल सेम साइज़ में कटेगी। तो आप इसको पहले इस तरह से काट लीजिए और फिर बाद में हम इसको ऐसे खड़ा भी काटेंगे तो हमारी अच्छी तरह से लेयर बन जाएगी। और अगर अगर दोस्तों आपके पास ऐसी कोई चीज़ उपलब्ध नहीं है तो आप इसको ऐसे भी काट सकते हो, लेकिन वो क्या है फिर बाद में ऊपर नीचे करती है तो ये टूट के बिखर जाती है। तो मैंने इसका इस तरह से प्रयोग करता हूँ। अगर आपके पास समझो कि ये कोई चिमटा वगैरह कुछ भी नहीं है काटने के लिए, तो आप दो स्टिक्स लीजिए और उनमें इस तरह से फंसा दीजिए। ध्यान रखिएगा कि आपकी उंगलियां ना कट सके। दोस्तों इसमें कटने का भी चांस रहता है, तो आप ध्यान रखिएगा कि आपकी उंगलियां ना कट सके। तो दोस्तों हमने तीनों आलू को निकाल के अच्छी तरह से काट लिया। देखिए ऐसी लेयर्स आप इसमें बनानी है। देखिए परफेक्ट तरीके से हमारी लेयर बनकर तैयार हो चुकी है। तो दोस्तों चलते हैं आगे के प्रोसेस के लिए। ये देखिए कितनी शानदार और गजब लग रही है। आप एक बार तो बनाकर खाइए, आप इसके दीवाने हो जाओगे। तो हमने अब इसको रख लिया प्लेट में, और इसमें जो इसका मेन प्रोसेस है ना वो दोस्तों अब मैं बता रहा हूँ। इसका मेन प्रोसेस रहता है, इसमें अच्छी तरह से नमक मिला दीजिए। अभी इसको कच्चे में आपको नमक मिलाना, नमक इसमें भर भर के मिलाना, आपको भर भर के नमक मिलाना है, ऐसा नहीं कि ये बाद में खारा हो जाएगा, खारेपन का इसमें कोई वो नहीं है। आप बिल्कुल नमक मिला दीजिए और इसके चारों तरफ मेल दीजिए और इसको पंद्रह से बीस मिनट तक रखना है आपको ऐसे नमक मिला के। फिर अच्छी तरह से इनको पानी से धो लीजिए और पानी से धोने के बाद में आपको इसके कपड़े से पूछ लेना है, किसी इसमें बिल्कुल पानी नहीं नहीं रहना चाहिए। अब आते हैं दूसरे प्रोसेस के लिए। तो दोस्तों मैंने लिया है यहाँ पे अरारोट पाउडर, आप कॉर्नफ्लावर का भी इस्तेमाल कर सकते हो, इसमें मैदा वगैरह इसमें का इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि परफेक्ट बाइंडिंग जो इसमें हमें चाहिए वो कॉर्नफ्लावर से या अरारोट पाउडर से आएगी। तो इसमें चम्मच की सहायता से अच्छी तरह से जो हमने लेयर खोली थी ना उनमें अच्छी तरह से आपको इसमें मिला देना है। दोस्तों इसका ये क्यों मिला रहा हूँ ये मैं आपको लास्ट में बताऊँगा कि इस ये क्यों मिला रहा हूँ। इसको अच्छी तरह से मिला दीजिए ताकि और चारों तरफ से आलू के भी आपको चारों तरफ लगाना है, दाएँ बाएँ ऊपर नीचे सब तरह से लगा दीजिए और ये इसमें अच्छी तरह से भर दीजिए। आपको ज़्यादा नहीं भरना है, हल्का हल्का भर दीजिए ताकि और सभी लेयर्स में ये समान रूप से आ जाना चाहिए। चम्मच की सहायता से या चाकू की सहायता से आप बना लीजिए। अब कढ़ाई पे तेल गर्म कीजिए और इनको फ्राई कर लीजिए। दोस्तों अब तक मैंने इसमें कुछ मसाले वगैरह कुछ नहीं ऐड किया है। आपको गैस की फ्लेम हाई रखना है, इसके बाद में लो मीडियम कर दीजिएगा। शुरू में गैस हाई रहना चाहिए, नहीं तो हमारे आलू में तेल वैसे तो भरता नहीं है, लेकिन फिर भी आपको टेस्ट थोड़ा सा अजीब सा लग सकता है। फ्लेम हाई रखेंगे तो बहुत ही परफेक्ट तरीके से हमारे बनकर तैयार हो गया। अब इनको चारों तरफ अच्छी तरह से पका लीजिए। देखिए दोस्तों मैंने इसमें अरारोट पाउडर इसमें परफेक्ट बाइंडिंग के लिए दिया है। हम जैसे ही इसमें तेल आलू को तेल में रखते हैं तो ये खुल जाता है और हमें खुला हुआ नहीं चाहिए। अब दोस्तों हमारा पक्कर बिल्कुल रेडी हो चुका है आलू। तो अब इसमें जो हम मसाले डालेंगे ना, सबसे पहले डालिए आप red chilli powder. Red chilli powder जितना डालिएगा जितना आप तीखा खाते हो। दोस्तों इसमें मैं बहुत ही ज़्यादा तीखा डालता हूँ ऊपर से, क्योंकि देखिए नीचे से आलू हमारा कच्चा है, ऊपर से बिल्कुल तीखा डालते हैं इसमें। आप बहुत ज़्यादा तीखा डाल के एक बार खाइए, आपको पानी पूरी की भी याद नहीं आएगी, इतना शानदार तरीके से बनकर तैयार होता है। इसके बाद में नमक डाल दीजिए और नमक डालने के बाद में इसमें जैसे बच्चों के लिए बना रहे हो तो कम मिर्ची डालना और आपके लिए बना रहे हो तो आप अपने अनुसार डाल सकते हो। फिर इसमें डालिए हमने चाट मसाला, ऊपर से चाट मसाला डाला और चाकू की सहायता से या किसी की भी सहायता से इस मसाले को जैसे हमारे लेयर है ना उसके अंदर अंदर तक पहुंचा दीजिए। दोस्तों इसके बाद में आप देखो आपके अभी आ रहा है ना मुंह में पानी, तो बहुत ही गजब से तरीके से बनकर तैयार होता है। आप भी इस प्रकार से बनाइए। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक तो ज़रूर से ज़रूर करके जाइएगा, क्योंकि आज मैं आपके लिए इतनी शानदार और गजब की रेसिपी लेके आया हूँ जिसके सामने ब्रेकफास्ट वगैरह जो snacks वगैरह आप अब तक खाए हो ना वो सब फेल है।